लेकिन क्या Pegasus के बारे में जो एक लाइन सुप्रीम कोर्ट ने कही थी कि सरकार ने पूरी सहायता नहीं की कोर्ट की, क्या यही आज आपकी क्रेडिबिलिटी पर सवाल उठा रहा है?
उसको पूरे संदर्भ में भी तो देखिए। पूरी सहायता तब कर सकते हैं अगर जिन्होंने कंप्लेंट की है या शिकायत करते हैं अमूमन कि मेरे फोन में Pegasus है, मेरे फोन में Pegasus है, वो अपना फोन कमेटी को दे। और क्या चाहते हैं वो? ये अभी कह रहे हैं कि Pegasus हम इस्तेमाल करते नहीं करते, इसका कैटेगोरिकल हमें बताना चाहिए। चाइना और पाकिस्तान भी ये चाहता है, देश का दुश्मन जानना चाहता है कि अगर हमारी एजेंसीज किसी भी प्रकार से कुछ चीज का टेररिस्ट को पकड़ने के लिए इस्तेमाल करती है तो वो डिस्क्लोज कर दे एफिडेविट पे। इस प्रकार से चलता है क्या? और तीसरी बात मैं इनसे पूछना चाहता हूं, देखिए आज का शो बहुत महत्वपूर्ण है।
शहजाद जी, टेक्निकल कमेटी बैठाई गई थी सुप्रीम कोर्ट की।
नाविका जी, टिम कुक, एक सेकेंड, एक सेकेंड, मुनि जी, मैंने आपके बीच में नहीं बोला। नाविका जी, आज टिम कुक आपका शो देख रहे हैं, पता है आपको? एप्पल वाले बोल रहे हैं हमको पता नहीं कैसे ट्रिगर हो गया नोटिफिकेशन, परंतु यहां पर लाहिरी जी, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय एसेट, नेशनल एसेट और समाजवादी पार्टी ने कहा है कि मुझे पता है कैसे ये ट्रिगर हो रहा है, ये मोदी सरकार करवा रहा है। ये मोदी जी ने वहां पे आर्मेनिया के जर्नलिस्ट को भी किया है, मोदी जी 150 कंट्री में करवा रहे हैं। तो मुझे लगता है टिम कुक इस शो को देखने के बाद लाहिरी जी को प्लेन में बिठाकर बुलाएंगे एप्पल के हेडक्वार्टर पे और ये सारे लोग वहां पर जांच करेंगे। पर मैं एक चीज पूछना चाहता हूं Lahiri ji, on all seriousness, Akhilesh ji जाकर यूपी पुलिस को अपना फोन सौंप दें।
ये
मुझे पता है कि यूपी पुलिस उनके फोन को पूरे तरीके से फिर चेक करेगी, आप एक बार जाकर सौंप दीजिए उसमें। हाँ, पर एक चीज मैं आपको बता दूं लाहिरी जी, ये अभी कुछ मैलवेयर मैलवेयर का बोल रहे थे, ऐसी वैसी लिंक क्लिक करने से भी फोन में आ जाता है वो, तो जरा वो देखकर ही हमें संभाल के ही वो अच्छी वाली वेबसाइट्स और वो सभी नोटि वेरीफाइड वेबसाइट पे ही जाना चाहिए।
सर मेरा नाम लाहिरी नहीं है।
ये मेरा आपको एज ए भाई आपको मैं सलाह दे रहा हूं कि फोन पे जो है ना सब सर्टिफाइड वेबसाइट ही खोला करें।
चलिए चलिए, लेकिन जनता भी यही सवाल पूछ रही है और संतोष सराफ का मंडला मध्य प्रदेश से सवाल है। एप्पल ने कहा है कि डेढ़ सौ देशों के लोगों को भी ऐसा मैसेज भेजा गया, तो राहुल गांधी बताएं कि क्या इन देशों में भी तोता उड़कर पहुंचा था मैसेज लेकर? ये ये आ, sawal Public Ka है। लोकेश जिंदल जी, इसका भी जवाब दे दीजिए और ये भी बता दीजिए कि क्या आप अब मान गए हैं कि मोदी जी सिर्फ ये देश नहीं डेढ़ सौ देश चलाते हैं?
देखिए, मुद्दा इस इस केवल मैसेज का नहीं है। आज मैं अगर ग्लोबल साइबर स्पेस इंडेक्स की बात करता हूं, भारत का रैंक सऊदी अरेबिया, यूएई, मलेशिया से भी नीचे। जब कोविड का समय था, रैंसम सर्वर अटैक्स हुए थे, मालवेयर अटैक्स हुए थे, जिसके बाद में बहुत बार एक्सपर्ट्स ने कहा था कि भारत को बहुत जरूरत है एक रोबस्ट साइबर सिक्योरिटी थिंक टैंक सेंटर और मैकेनिज्म की, लेकिन क्या इस पर सरकार ने काम किया? नहीं किया। आज हमारा आपका जो फाइनेंस है, हम रोजमर्रा का जीवन है, आधार कार्ड है, डेटा है, ये सब अगर सिक्योर नहीं रहेगा तो हम सबका जीवन सुरक्षित नहीं रहेगा, नेशनल सिक्योरिटी के ऊपर प्रश्न चिन्ह आ सकता है।
मानती हूं इस बात को, लेकिन सवाल सीधा है, डेढ़ सौ देशों को क्या मोदी जी की तरफ से यह मैसेज गया, उसका जवाब आप नहीं दे रहे, नंबर एक। नंबर दो, नंबर दो, अखबारों में यह खबर छपी है कि फॉक्सकॉन जो
नाविका जी, मेरा
मैडम इस पर मैं सवाल का जवाब देता हूँ।
इक्विपमेंट सप्लायर है एप्पल को, वो उसकी फैक्ट्रीज चाइना से भारत में हुई और दो दिन पहले चीन ने फॉक्सकॉन पर रेड कर दी। क्या ये चाइना की कॉन्स्पिरेसी तो नहीं है कि ये भी सवाल हर भारतीय के दिमाग में नहीं उठना चाहिए?
देखिए, मुद्दे बहुत सारे हो सकते हैं। फॉक्सकॉन जो एक इक्विपमेंट प्रोवाइड करता है, असेंबलिंग यूनिट जहाँ की चाइना में होती है, उसका अगर प्रोडक्शन इंडिया में होता है, इंडिया के भारत के लिए गर्व की बात है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। लेकिन नाविका जी, अहम मुद्दा ये है कि क्या हम प्रिपेयर्ड हैं इस तरह की साइबर चुनौती के लिए? क्या सरकार ने कुछ वाजिब ठोस कदम उठाए हैं या नहीं? आज हमारे पास तो डेटा सेंटर भी नहीं है। आज हमारा जो डेटा है क्या वो इंडिया में ही रहता है या फिर वो बाहर में आउटसोर्स होता है? क्या हमारा नेटवर्किंग, क्या जो ओवर इक्विपमेंट्स है?
शहजाद पूनावाला जी, इनके इनके बड़े बड़े गंभीर चिंताएं हैं। लोकेश जिंदल जी की, जवाब दीजिए।
इनकी चिंताएं और आज के विषय का कोई कनेक्शन नहीं है। आधार आपने लाया उस समय पर डेटा प्रिवेसी बिल लेकर आए थे क्या पहले? डेटा प्रिवेसी बिल आज पारित हो रहा है, आप आधार तो बहुत पहले ले आए थे।
चलो आज आपने एक चीज तो मानी कि आधार हम लेकर आए शहजाद जी।
तो अगर आधार से इतना ही सुरक्षा को खतरा था, अब सुन लीजिए लोकेश जी, हम तो मान, अरे भाई हम तो बहुत चीजें मानते हैं, गरीबी भी आप ही की देन है, उसको हम हटा रहे हैं।
नहीं शहजाद जी, आज तो आज तो बधाई हो कि आपके मुंह से एक एक जो है सच निकल गया। नहीं नहीं, आधार आज आपने मान लिया कि आधार हम लेकर आए।
लोकेश जी मैंने आपके बीच में नहीं बोला, मैंने आपके बीच में नहीं बोला, आप तो प्रोफेसर है ना लोकेश जी, अपनी बात अपने समय पर कीजिए, अपनी बात अपने समय पर कीजिए, बहुत अच्छी सराहना अपने समय पर कीजिए ना, मेरी सराहना अपने समय पर भी कर सकते हो, ऐसा नहीं कि जरूरी है कि मेरे बीच में ही बोलो आप, मेरी सराहना आप अपने अपने समय पर कीजिए।
चलो नहीं, मैं तो आपकी सराहना कर रहा हूं, आपकी प्रशंसा कर रहा हूं। नहीं नहीं, बहुत अच्छी बात है, आपने बहुत अच्छी बात कही, आज आप सच बोल रहे हैं, प्लीज बोलते रहिए। नहीं नहीं नहीं, आज सच बोल रहे हैं तो बोलते रहिए, बिल्कुल बिल्कुल जी।
चले नाविका जी मैं अपनी बात पूरी कर लूं। देखिए नाविका जी एक सेकेंड, नाविका जी आज सवाल यह है कि अभी तक एप्पल कंपनी बता नहीं पाई है कि कौन सा स्टेट है इसके पीछे, पर लोकेश जिंदल मानो कोई एमओयू है कि चाइना को बचाने के लिए हाय मेरा चाइना कैसे बच जाए, आकर पहले पैरवी कर दो कि मोदी नहीं करवाया है, नहीं नहीं ये तो ऐसे ही हुआ है। आज लोकेश जी मुझे बताइए कि आपके पास क्या जानकारी है जो एप्पल कंपनी के पास भी नहीं है कि आपको पता है डेढ़ सौ देशों में कौन करवा रहा है, या ये शी जिनपिंग ने आपको आकर बोला है कि देखो लोकेश भाई नाविका जी के शो पर जाकर किसी भी तरीके से चीन को बचा दो।
ये बोला है क्या? तो बता दीजिए।
नहीं, मुझे नहीं पता जी जिनपिंग, आपको कैसे पता जी जिनपिंग इतनी अच्छी हिंदी बोल देते हैं?
पवन खेड़ा वो भी एक्सपर्ट है, एप्पल के एक्सपर्ट है, उन्होंने बोला मोदी सरकार ये क्यों करवा रही हो, मतलब बता दीजिए कि कैसे पता चल रहा है आपको, आप लोग इतने बड़े एक्सपर्ट कहां से बन गए?
खैर अगर आपको मालूम है जी जिनपिंग जी इतनी अच्छी हिंदी बोलते हैं तो आप बेहतर जानते हैं उनको।
नहीं नहीं लोकेश जी बताइए।
नहीं शहजाद जी, अगर आप इतनी अच्छी, इतनी अंदर की बात जानते हैं, शहजाद जी जिनपिंग जी की, जी जिनपिंग जी की हिंदी जो इतनी अच्छी तरह
लोके नहीं नहीं मैं मैं तो सबको, मैं तो आपको भी बहुत बहुत अच्छे तरीके से जानता हूं भाई लोकेश जी, मैं आपको भी जानता हूं,
नहीं नहीं, ये
मालूम है।
आपके पिछले डिबेट में जो आपने हिस्ट्री का ज्ञान दिया था टाइम्स नाउ पर।
मुद्दा गंभीर है, ये मुद्दा ये मुद्दा गंभीर है, लेकिन।